हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Raza smart learning में। यहाँ पे टैली के बारे में हम जानते हैं। यहाँ पे देखिए टैली का कंपनी है। हम बताने वाले थे contra voucher के बारे में। contra voucher का किस तरीके से यूज़ करते हैं वो जानते हैं, उसका एंट्री कैसे करते हैं, तो चलिए देखते हैं। जैसे हमारे पास ये कुछ क्वेश्चन है, जैसे यहाँ पे फर्स्ट है कैश इनटू बैंक और उसके बाद withdrawal from bank, bank to bank, ठीक है। कैश इनटू बैंक, बैंक से नकद निकालेंगे। देखिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे cash withdrawal from Punjab National Bank से दो हजार रुपये, ठीक है। टैली पे जाते हैं हम, वाउचर में जाते हैं, एंटर करते हैं। यहाँ पे एफ फोर contra voucher का एंट्री करने के लिए बटन है एफ फोर, देखिए ये आ गया। अब यहाँ से हमें क्या करना है, आ, जैसे यहाँ पे हमें देखिए अकाउंट में दिया हुआ है करेंट बैलेंस, तो यहाँ पे हम क्या सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे जैसे हम सेलेक्ट करते हैं कैश, ठीक है, कैश लिए ये यहाँ पे हम अब एंटर करेंगे, ठीक है। कैश पे है, कैश को एंटर करते हैं। अब देखिए अब यहाँ पे कुछ, यहाँ पे कैश में कोई बैलेंस नहीं बता रहा है कि कितना आपके पास बैलेंस है, कोई बैलेंस नहीं है यहाँ पे, अगर रहता तो बता देता। और यहाँ पे ध्यान रखिएगा मोड में ये अभी हम सिंगल मोड का एंट्री कर रहे हैं, डबल मोड का भी हम बताएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जैसे बैंक का लेना है तो बैंक ले लीजिए, कोई एक बैंक सिलेक्ट कीजिए। जैसे हम बैंक ले लेते हैं, आ, यहाँ पे है पंजाब नेशनल बैंक, अगर हम यहाँ पे बनाए होंगे एंटर, इसमें कोई बैलेंस नहीं है, ठीक है। हम बैंक में डायरेक्ट एंटर किए हुए हैं, तो हम यहाँ पे बैक जाते हैं, यहाँ से हम डायरेक्ट बैंक लेते हैं, ठीक है, हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसको एंटर करते हैं। अब अमाउंट के पास आ गया है, ठीक है। अब यहाँ पे आप कुछ अमाउंट दे दीजिए, आपको कितना चाहिए पैसा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जमा है तीस हजार रुपये।
अब यहाँ पे हम डाल देते हैं दो हज़ार था क्वेश्चन में, I think देखिए यहाँ पे दो हज़ार है तो हम दो हज़ार डाल रहे हैं, ठीक है। अब एंटर करते हैं। देखिए यहाँ पे सबको स्किप कर देते हैं, डेट बदलना चाहे तो बदल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे डेट चेंज नहीं होगा क्योंकि हम सिर्फ सिखाने का काम कर रहे हैं, ये हम किसी कंपनी में काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपका कैश, जब यहाँ से दो हज़ार निकाले तो यहाँ पे देखिए कैश में दो हज़ार रुपये दे दिया, ठीक है। तो इसी तरीके से इसको एंटर करके हम सेव कर देंगे, ठीक। अब उसके बाद है यहाँ पे अब क्या सेलेक्ट करते हैं, जैसे आप सेकेंड क्वेश्चन क्या है, cash deposit into H D F C bank तीन हजार, ठीक है। यहाँ पे H D F C bank था, H D F C bank का लेजर हम नहीं बनाए हुए, यहाँ से जा रहे हैं हम बना ले रहे हैं लेजर, जैसे H D F C enter, और ये जाएगा बैंक अकाउंट, ठीक है। H D F C bank लिए एंटर करते हैं, H D F C bank, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या लेना है, कैश में लेना है पैसा, तो यहाँ पे आप कैश डालिए, एंटर, कैश दिखाना, कैश डिपॉजिट, ठीक है। अब हम एंटर करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं पैसा आपको कितना चाहिए, जैसे हम दे रहे हैं यहाँ पे तीन हजार, ठीक है, एंटर। देखिए ये माइनस में चला गया, क्यों? क्योंकि वहां पे आ, दो हजार ही हम कैश में लिए थे, इस कारण से हम यहाँ पे दो हजार का ही एंट्री करते हैं, ठीक है, एंटर करते हैं। अब इसमें एक रुपये भी नहीं, या फिर आप इससे कम भी कर सकते हैं, ठीक है। देखिए हम पंद्रह सौ किए हैं, अब एंटर करते हैं, सेव कर देते हैं इसको, ठीक है। अब पंद्रह सौ का कितना मतलब नोट है ये आपको देखना है, तो हजार का एक कर दीजिए और पाँच सौ का एक, हजार का तो चलता नहीं है अभी, हम पाँच सौ का तीन कर दे रहे हैं, ठीक है।
एंटर एंटर, और ये सेव हो गया, ठीक है। इसी तरीके से आप सेव कर सकते हैं। उसके बाद है विड्रॉल फ्रॉम बैंक हो गया। अब मनी ट्रांसफर, ठीक है, मनी ट्रांसफर के बारे में जानते हैं। यहाँ पे मनी ट्रांसफर है, money transfer Punjab National Bank account to H D F C bank account दो हजार, ठीक है। यहाँ पे देख ले रहे हैं, टैली में जाते हैं, यहाँ पे आपको क्या सेलेक्ट करना है, जैसे हम यहाँ पे आ, बैंक सेलेक्ट कर रहे हैं, इधर देख लीजिए क्वेश्चन में पंजाब नेशनल बैंक, ठीक है। यहाँ पे H D F C, ठीक है, पंजाब नेशनल से H D F C. अब देखिए यहाँ पे H D F C bank में आपका पंद्रह सौ रुपये, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम इसको काट के हम पंद्रह सौ कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे भी थोड़ा कम कर दे रहे हैं, हजार, चलिए ठीक है। अब यहाँ पे जाते हैं हम, देखिए पंद्रह सौ रुपये है। यहाँ पे आप अमाउंट डाल सकते हैं कि कितना आपको चाहिए, जैसे हम यहाँ पे हजार कर दे रहे हैं। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में एक हजार किए, हो गया। अब देखिए यहाँ पे हजार किए हैं, एंटर कर रहे हैं, तो देखिए यहाँ पे भी आपका एक हजार रुपये जमा बता रहा है, ठीक है। एंटर करते हैं, हो गया। उसके बाद है कैश विड्रॉल पंद्रह सौ रुपये by H D F C bank, ठीक है। अब हम यहाँ पे जा रहे हैं, यहाँ पे आपको क्या लेना है ये देखो, ठीक है। अब आप यहाँ पे ना मोड चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आ चेंज मोड करते हैं, डबल एंट्री करना है तो डबल एंट्री कर दीजिए। अब देखिए ऊपर है क्रेडिट और नीचे है डेबिट, ठीक है। यहाँ पे क्रेडिट है, यहाँ पे डेबिट है। अब यहाँ पे कोई ऐसा बैंक ले लीजिए, जैसे आ, बैंक में हम देख रहे हैं यहाँ पे कौन सा बैंक लिए थे, H D F C bank है, ठीक है।
जैसे हमको जमा करना है H D F C bank में, एंटर करते हैं और देखिए नीचे आ गया पंजाब नेशनल। यहाँ से कितना क्रेडिट करना है और कितना डेबिट करना है वो, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे पाँच सौ ही डाल रहे हैं, एंटर करते हैं। देखिए अब यहाँ पे आपका बता रहा है कि यहाँ पे आपका एक भी पैसा नहीं है, जीरो रुपए हो गया है। इसी कारण से यहाँ पे रेड है, क्योंकि पाँच सौ का पाँच सौ हम पूरा निकाल दिए, ठीक है। अब एंटर करते हैं, एंटर, और इसी तरीके से इसको हम सेव कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे मेरा क्वेश्चन कुछ थोड़ा सा गलत था, हो गया। अब उसके बाद क्या है, क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे cash deposit into Punjab National Bank एक हजार, ठीक है। कैश में तो जीरो रुपए चल रहा है, चलिए देखते हैं करके। और यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं कैश, एंटर। कैश में पाँच सौ रुपये है, एंटर करते हैं। यहाँ पे कर रहे हैं तीन सौ रुपये, ठीक है। H D F C तीन सौ बैंक डिपॉजिट, एंटर करेंगे और तीन सौ का तीन नोट कर दे रहे हैं, एंटर। तो यही था contra voucher का, किस तरीके से आप contra voucher में एंट्री करते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे बैंक है, आप यहाँ पे भी कर सकते हैं, बैंक से कितना आपको क्रेडिट करना है। जैसे हम यहाँ पे कर दे रहे हैं दो हजार रुपये, एंटर एंटर एंटर, और कैश बाईस सौ रुपये है, दो सौ रुपये हम यहाँ से देखिए ये क्रेडिट है डेबिट है, दो सौ रुपये डेबिट हो रहा है, एंटर करते हैं और सेव कर दे रहे हैं, ठीक है। तो यही है। अब देखिए बैंक में छब्बीस हजार रुपये बता रहा है, और भी आपको यहाँ से निकालना है तो देख सकते हैं, ठीक, निकालना है तो कर सकते हैं। तो यही है contra voucher, इसमें पेमेंट का हिसाब किया जाता है, ठीक है, जैसे बैंक डेबिट क्रेडिट तरीके से। सॉरी मेरा थोड़ा सा यहाँ पे क्वेश्चन मिस्टेक था, ठीक है, आप इस हिसाब से बनाइएगा, ठीक है, तो हो जाएगा। और हाँ, यहाँ पे याद रखिएगा कि ये नेगेटिव नहीं जाए, रेड नहीं जाए, क्योंकि अगर ये रेड एंट्री होगा तो आपका कंपनी डूबेगा, ठीक है। रेड हो जाएगा तो मतलब बताएगा कि वो नेगेटिव है।